आज हम डिस्कस करेंगे Multiple Access Techniques. तो बेसिकली Multiple Access टेक्निक क्या है? Multiple access techniques are used to allow many mobile users to share a finite amount of radio spectrum. जो हमारा spectrum है वो फाइनाइट है। कोई भी कंपनी जब रेडियो spectrum खरीदती है तो उसके पेमेंट करनी पड़ती है जो काफ़ी कॉस्टली होता है, तो फाइनाइट होता है। हर हर टेलीकॉम ऑपरेटर के पास जो रेडियो spectrum होता है वो फाइनाइट होता है, ठीक है। तो Multiple Access Techniques की हेल्प से वो टेलीकॉम ऑपरेटर बहुत सारे मोबाइल यूज़र को वो spectrum जो उन्होंने खरीदा है उसको शेयर करवाते हैं। तो हमारे पास तीन टाइप की टेक्निक्स होती है बेसिकली। पहली टेक्निक है F D M A, frequency division multiple access. Second technique है T D M A, time division multiple access. और थर्ड टेक्निक है C D M A, code division multiple access. इन टेक्निक्स की हेल्प से आप spectrum को शेयर कर सकते हैं बहुत सारे यूजर्स में। इन टेक्निक्स का यूज़ करते वक्त एक बात का आपको ध्यान रखना है कि आपकी परफॉर्मेंस में डिग्रेडेशन नहीं आएगा। जैसे आप ज़्यादा से ज़्यादा यूज़र को अलाउ करेंगे वैसे वैसे आपकी परफॉर्मेंस डिक्रीज होती रहती है। तो आपको एक बैलेंस रखना पड़ेगा कि आप इतना ज़्यादा भी शेयर ना करें आप कि आपकी परफॉर्मेंस सेवरली डिग्रेडेट हो जाए। तो एक बात का ध्यान रखना है, सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है। There should not be severe degradation in performance as we pack in more and more users. तो आपको एक मिनिमम क्वालिटी ऑफ सर्विस रखनी पड़ेगी। तो वॉइस कम्युनिकेशन के केस में अलग पैरामीटर्स है और डाटा कम्युनिकेशन के केस में अलग पैरामीटर्स है। वॉइस कम्युनिकेशन के केस में क्या पैरामीटर हो सकते हैं जिनका आपको ख्याल रखना है? Packet drop, call drop rate, कि आप इतने ज़्यादा भी यूज़र यूज़र में शेयर ना कर दें अपना spectrum की कॉल ड्रॉप बढ़ जाए। कॉल ड्रॉप रेट का ध्यान रखना पड़ेगा आपको। Maximum allowable delay, maximum allowable delay, एक लिमिट रखी जाएगी कि इससे ऊपर डिले नहीं होना चाहिए। वैसे डाटा कम्युनिकेशन में packet packet drop rate, packet drop rate, bit error rate, इन पैरामीटर्स का ध्यान रखना पड़ेगा कि जैसे आप मोर एंड मोर यूजर्स को शेयर करें spectrum तो एक मिनिमम रखा जाएगा, मिनिमम लिमिट रखी जाएगी कि इससे नीचे आपका बिट एरर रेट नहीं जाना चाहिए, इससे ज़्यादा आपका पैकेट ड्रॉप रेट नहीं होना चाहिए। तो एक लिमिट सेटअप हो जाएगी इन पैरामीटर्स के कारण कि कितने यूजर में अपना अपना spectrum शेयर कर सकते हैं, ठीक है। तो मैं आपको अब एक एग्जांपल के थ्रू थोड़ा सा आइडिया देता हूँ, वेग सा आइडिया देता हूँ कि इन तीन टेक्निक्स के बीच में फ़र्क क्या है। सपोज करो एक क्लासरूम है, सपोज करो एक क्लासरूम है और क्लासरूम में बहुत से स्टूडेंट्स है। तो स्टूडेंट्स को टीचर्स से कम्युनिकेट करना है, तो क्या तरीका है? एक तो तरीका है कि वो अलग अलग टाइम पे बात करे। एक स्टूडेंट एक टाइम पे बात कर रहा है, दूसरा स्टूडेंट दूसरे टाइम पे बात कर रहा है, तीसरा स्टूडेंट तीसरे टाइम पे बात कर रहा है अलग अलग टाइम पे। तो टीचर उनकी बात से समझ सकता है। उस टेक्निक को बोलेंगे हम TDMA. अगर डिफरेंट स्टूडेंट अलग अलग टाइम पे कम्युनिकेट कर रहे हैं टीचर से तो वो टेक्निक क्या हुई? TDMA. ठीक है? अब सारे स्टूडेंट एक साथ बात करना चाहते हैं तो ये कैसे पॉसिबल होगा? एक साथ कम्युनिकेट। तो इसका एक दूसरा तरीका ये है कि अलग अलग पिच में बात करे हो। एक स्टूडेंट मोटी आवाज़ में बात करे, दूसरा स्टूडेंट थोड़ी पतली आवाज़ में बात करे, मतलब अलग अलग फ्रिक्वेंसी पे बात कर रहे हो तो भी टीचर उनकी बात को समझ सकता है। उस टेक्निक को बोलेंगे हम F D M A. F D M A F D M A मतलब अलग अलग फ्रिक्वेंसी पे स्टूडेंट कम्युनिकेट कर रहे हैं और अलग अलग टाइम पे बात कर रहे हैं तो उसको बोलेंगे हम TDMA. अच्छा, उनको सेम टाइम पे बात करनी है स्टूडेंट्स को और सेम फ्रिक्वेंसी पे बात करना चाह रहे हो तो कैसे कर सकते हो कम्युनिकेट टीचर से? वो अलग अलग लैंग्वेज में बात कर सकते हैं। एक स्टूडेंट इंग्लिश में कर रहा है कम्युनिकेट, दूसरा मराठी में कर रहा है, तीसरा पंजाबी में कर रहा है, चौथा बंगाली में कर रहा है। ये भी एक तरीका है कम्युनिकेशन का, अगर सेम टाइम पे बात करना चाह रहे हैं तो उस टेक्निक को हम बोल सकते हैं CDMA. ये जस्ट मैंने आपको वेग सा आइडिया दिया, अब टेक्निकली मैं डिस्कस करूंगा, मैं आपको बस एग्जांपल के थ्रू थोड़ा सा आइडिया देना चाह रहा था। अब मैं आपको डिटेल में बताऊंगा कि है क्या ये। सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे FDMA, frequency division multiple access. Frequency division multiple access में क्या होगा, हर यूजर अलग अलग फ्रीक्वेंसी पे कम्युनिकेशन करेगा। इस चीज को डायग्राम की हेल्प से समझते हैं। तो FDMA में क्या होगा, बेसिकली जो हमारी टोटल बैंडविड्थ है किसी सर्विस प्रोवाइडर के पास, वो एन यूजर में, मान लो चार यूजर है, let us suppose चार यूजर है, चारों यूजर्स में डिवाइड डिवाइड हो जाएगी बैंडविड्थ, ठीक है। तो यूजर वन पर्टिकुलर बैंडविड्थ में कम्युनिकेट करेगा, यूजर टू दूसरी फ्रीक्वेंसी पे करेगा, यूजर थ्री अलग फ्रीक्वेंसी पे करेगा, यूजर फोर अलग फ्रीक्वेंसी पे करेगा, ठीक है। तो मान लो ये हमारा टावर है, तो टावर के साथ तो यूजर वन है फ्रीक्वेंसी वन पे कम्युनिकेट करेगा, तो यूजर टू का मोबाइल स्टेशन अलग फ्रीक्वेंसी पे कम्युनिकेट करेगा हमारे टावर के साथ, यूजर थ्री का अलग फ्रीक्वेंसी पे, यूजर फोर का अलग फ्रीक्वेंसी पे। तो जो हमारा टोटल बैंड है सभी यूजर में डिवाइड हो जाएगा इक्वली। और जो और यहाँ मैंने गैप बनाया है, ये गैप क्यों बनाया है? टोटल बैंडविड्थ के बीच में हमने गैप बनाया है कि हमें कुछ गार्ड बैंड रखना पड़ेगा डिफरेंट यूजर के बीच में, कुछ गार्ड बैंड रखना पड़ेगा। क्यों रखना पड़ेगा? जो मैंने रेड में ड्रॉ किया है ये है गार्ड बैंड, गार्ड बैंड्स। ये बैंड्स डिफरेंट यूजर के बीच में एडिशनल रखने पड़ेंगे। क्यों रखने पड़ेंगे? Because of improper filtering, because of improper filtering. Basically होगा क्या कि यूजर वन का जो मोबाइल स्टेशन है, यूजर टू का मोबाइल स्टेशन है, वो प्रॉपर फिल्टर नहीं होगा। कोई भी आइडियल फिल्टर की करैक्टरिस्टिक्स कैसी होती है कि वो जो बैंडविड्थ अलाउड है, मान लो यूजर वन को 25 किलो हर्ट्ज अलाउड किया गया है, 815 से 815 किलो हर्ट्ज से लेकर आठ सौ फोर्टी किलो हर्ट्ज ये बैंड अलॉट किया गया है यूज़र वन को, ठीक है। मतलब पच्चीस किलो हर्ट्ज की टोटल बैंडविड्थ हुई, eight hundred forty minus eight hundred fifty, ठीक है, ये अलॉट किया गया है यूज़र वन को। तो आइडियल फिल्टर आइडियली होना क्या चाहिए? आइडियली तो ऐसी करेक्टरिस्टिक्स होनी चाहिए उसकी फिल्टर की। प्रैक्टिकली ऐसा होता नहीं है। प्रैक्टिकल जो फिल्टर होंगे वो शार्प कट ऑफ नहीं देते, प्रैक्टिकल फिल्टर कुछ इस तरह की कट ऑफ देते हैं। तो आठ सौ पंद्रह के अलावा भी वो कुछ बैंडविड्थ एक्स्ट्रा एमिट करेगा यूज़र वन का मोबाइल स्टेशन। इस वजह से क्या होगा कि दो यूज़र वन और यूज़र टू के बीच में इंटरफेरेंस हो सकती है, because practical filter don't have sharp cut off. तो यूज़र वन और यूज़र टू के बीच में इंटरफेरेंस हो सकती है क्योंकि शार्प कट ऑफ नहीं देगा हमारा फिल्टर। इसलिए हमें कुछ गार्ड बैंड्स रखने पड़ेंगे डिफरेंट यूज़र के बीच में, to avoid adjacent channel interference, to avoid adjacent channel interference. तो लिख लेता हूँ इस चीज़ को मैं। Practical filters don't have sharp cut off, ये फिल्टर हमारे मोबाइल में ही होंगे इंप्लीमेंटेड, ठीक है, शार्प कट ऑफ नहीं होती practically. So to avoid adjacent channel interference, ऐसी इंटरफेरेंस जो एडजेसेंट चैनल के बीच में होगी, वी नीड गार्ड बैंड्स। तो हमें गार्ड बैंड चाहिए होगा ऐसी इंटरफेरेंस को अवॉइड करने के लिए। एक और बात, हर यूज़र के पास जब भी यूज़र वन ने कॉल लगा दी मान लो, तो ये फ्रिक्वेंसी जो बैंड उसको अलॉट हुआ है वो पूरे टाइम जब तक कॉल नहीं काटता यूज़र, पूरे टाइम उसके पास ही रहेगा वो अलॉट। बीच में चाहे वो पॉजेज देता है, बीच में यूज़र पॉज देता है, उसके बावजूद भी वो बैंड जो उसको अलॉट हो गया है वो यूज़र के पास ही रहेगा, ठीक है। इसलिए बीच में पॉजेज भी दे रहा है तो भी उस बैंड की यूटिलाइजेशन नहीं हो रही है, लेकिन अलॉट हो गया है उसको यूज़र को, तो ये एफिशिएंट नहीं है, it is not a efficient system. हम आगे देखेंगे CDMA में, कोड डिवीजन Multiple Access में हमारी एफिशिएंसी बढ़ जाती है, पर FDMA में हमारा बैंड पूरे टाइम में उसी यूज़र के पास है, चाहे वो बात कर रहा है चाहे नहीं कर रहा है, ठीक है। तो ये इनएफिशिएंसी है, इनएफिशिएंट यूटिलाइजेशन है बैंड का, ओके। पर ये कमी हमारे CDMA में दूर हो जाती है। तो अब हम TDMA डिस्कस कर लेते हैं। TDMA, TDMA की फुल फॉर्म क्या है? Time division multiple access. तो जैसे कि मैंने आपको एग्जांपल दिया था कि टाइम डिवीजन Multiple Access में हर यूज़र अलग अलग टाइम पे बात करेगा, अलग अलग टाइम पे कम्युनिकेट करेगा। इस चीज़ को डायग्राम के हेल्प से समझते हैं। तो TDMA में क्या होगा, बेसिकली सारे यूज़र को, मान लो चार यूज़र है, तो इंटायर spectrum, इंटायर बैंडविड्थ जो हमारे मोबाइल सर्विस प्रोवाइडर के पास है, सभी यूज़र को पूरी बैंडविड्थ दी जाए। जैसे हमारे पास FDMA में टोटल बैंडविड्थ इतनी थी, तो ये सारी बैंडविड्थ दी जाएंगी सारे यूज़र्स को, ठीक है, डिवाइड करने की जरूरत नहीं है। पर TDMA में हर यूज़र अलग अलग टाइम पे ट्रांसमिट करेंगे डाटा, अलग अलग टाइम पे ट्रांसमिट करेंगे डाटा। ये मान लो हमारा टावर है, तो यूज़र वन अगर टाइम स्लॉट वन में इस स्लॉट में ट्रांसमिट कर रहा है डाटा, तो यूज़र टू उसके थोड़ी देर बाद ट्रांसमिट करेगा डाटा, यूज़र थ्री उसके थोड़ी देर बाद ट्रांसमिट करेगा, इस स्लॉट में ट्रांसमिट करेगा, यूज़र फोर टाइम स्लॉट फोर में ट्रांसमिट करेगा डाटा। ठीक है, अलग अलग टाइम स्लॉट में ये डाटा ट्रांसमिट करेंगे। तो एन अगर हमारे एन यूज़र होंगे तो हमारा डाटा एन टाइम स्लॉट में डिवाइड किया जाएगा। फिर से यूज़र, फिर जैसे यूज़र फोर का ने इस टाइम स्लॉट में कर दिया डाटा ट्रांसमिट, फिर से यूज़र वन इसके बाद फिर से दोबारा स्टार्ट करेगा, यूज़र वन फिर से यहाँ दोबारा स्टार्ट करेगा अपना डाटा ट्रांसमिट करना। फिर यूज़र वन इस टाइम स्लॉट फोर के पूरा होने के बाद फिर से डाटा ट्रांसमिट करेगा, यूज़र टू इसके बाद फिर से डाटा ट्रांसमिट करेगा। तो ऐसे ऐसे अलग अलग टाइम स्लॉट पे ऐसे ऐसे रेपिटेटिव प्रोसेस चलता रहेगा। ठीक है, इस केस में भी हमें TDMA केस में भी हमें टाइम के बीच में एक गार्ड टाइम स्लॉट रखना पड़ेगा, क्योंकि प्रैक्टिकल सिचुएशन में ऐसा नहीं हो, हो सकता है यूज़र वन थोड़ा सा एक्स्ट्रा डाटा ट्रांसमिट कर ले, क्योंकि प्रैक्टिकली शार्प पल्स जनरेट करना मुश्किल है मोबाइल द्वारा। तो ये हमें इस केस में भी गार्ड बैंड रखने पड़ेंगे। थोड़ा सा गैप रखा हुआ है हमने, इतने गैप में कोई डाटा ट्रांसमिट नहीं करेगा, जिसको हम गार्ड टाइम स्लॉट बोलेंगे। ठीक है, तो इंपॉर्टेंट पॉइंट लिख देते हैं हम TDMA के। In TDMA entire frequency spectrum is allotted to each user. ठीक है, दूसरा पॉइंट है different users will transmit at different time slot, different different time slot पे ट्रांसमिट करेंगे। इस केस में एक खास ध्यान रखना पड़ेगा TDMA के केस में टाइम सिंक्रोनाइजेशन का, टाइम सिंक्रोनाइजेशन का, कि यूजर वन ये सारे यूजर एग्जैक्टली सिंक्रोनाइज्ड होने चाहिए बीटीएस के साथ, जो इनकी क्लॉक है सिंक्रोनाइज्ड होनी चाहिए। अगर बाई चांस गलती होगी, थोड़ी भी गलती होगी कि यूजर वन इस टाइम स्लॉट अलाउटेड अलाउट हुआ है और गलती से यूजर टाइम सिंक्रोनाइजेशन प्रॉपर नहीं हो पाई और दूसरे के टाइम स्लॉट में ट्रांसमिट कर, करेगा ये, मान लो यूजर वन यूजर टू के टाइम स्लॉट में ट्रांसमिट करता है डाटा, तब बड़ी दिक्कत हो जाएगी। तो इसमें टाइम सिंक्रोनाइजेशन बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है TDMA के केस में। Time synchronization is very important in case of TDMA. ठीक है, प्रॉपरली सिंक्रोनाइज होनी चाहिए यूजर बीटीएस के साथ। If not properly synchronize, user will be listening to somebody else's data. अगर प्रॉपर सिंक्रोनाइजेशन नहीं हुई टाइम की तो हो सकता है यूजर टू यूजर वन के टाइम स्लॉट को रीड कर रहा हो। ठीक है, ये बहुत जरूरी है इस TDMA के केस में, इस बात का खास ख्याल रखा जाना चाहिए। तो प्रैक्टिकली हम जीएसएम के केस में TDMA और एफडीए, TDMA और FDMA का मिक्सचर यूज करते हैं। तो हम प्रैक्टिकली जीएसएम में मिक्सचर यूज करते हैं TDMA और FDMA का। ठीक है, तो मान लो ये हमारा फ्रिक्वेंसी बैंड है, ये चार पार्ट में डिवाइडेड है ए बी सी डी, और हमारा टाइम स्लॉट भी चार पार्ट में डिवाइडेड है। तो हमारे डिफरेंट यूजर इस बैंड में यूज़ कर रहा है, मानो यूजर वन इस बैंड को यूज़ कर रहा है, इस टाइम स्लॉट को यूज़ कर रहा है, तो यूजर टू हो सकता है बैंड बी को यूज़ कर रहा है लेकिन टाइम स्लॉट टी वन को यूज़ कर रहा है, तो यूजर थ्री हो सकता है बैंड सी को यूज़ कर रहा है लेकिन टाइम स्लॉट टी वन में ट्रांसमिट कर रहा है, फोर, ऐसे ऐसे हम फाइव सिक्स सेवन एट बहुत सारे यूज़र एकोमोडेट कर सकते हैं।
तो प्रैक्टिकली जीएसएम में TDMA और FDMA का मिक्सचर यूज़ किया जाता है। हम टाइम स्लॉट में डिवाइड करेंगे और हम बैंडविड्थ को भी हम डिवाइड कर देंगे हम डिफरेंट यूजर्स में। ओके, तो CDMA अब हम नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे, क्योंकि आज का लेक्चर बड़ा हो गया, CDMA पे एक बड़ा लेक्चर बनेगा। तो आई होप आज का लेक्चर अच्छा लगा हो। Meet you in next lecture.